नमस्कार, india top news में आपका स्वागत है। ब्रेकिंग न्यूज उन्नाव। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बांगरमऊ में आज फिर हुआ एक जटिल एवं सफल ऑपरेशन। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बांगरमऊ लगातार अपने अच्छे प्रयासों से सुर्खियों में बना रहता है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में आज फिर एक सफल सीजर ऑपरेशन हुआ। आज सुषमा सिंह पत्नी देवेश सिंह निवासी गुलाब खेड़ा अरगूपुर थाना बेहटा तहसील बांगरमऊ का सफल ऑपरेशन हुआ। मरीज के दो पहले भी ऑपरेशन हो चुके थे जो कि किसी प्राइवेट अस्पताल में कराए गए थे। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बांगरमऊ में डॉक्टर आफताब द्वारा सीजर ऑपरेशन शुरू किए जाने की जानकारी परिजनों को मिली तो उन्होंने अपने मरीज को भी डॉक्टर आफताब को दिखाया, जिन्होंने मरीज की स्थिति को देखते हुए कुछ दवाई लेकर मरीज की हालत स्थिर की तथा ऑपरेशन करने का निर्णय लिया। चूंकि ये एक मुश्किल ऑपरेशन था और किसी भी चुनौती से कम नहीं था, पर कुशल टीम एवं कुशल नेतृत्व एवं पूरी क्षमता के साथ में अगर काम किया जाए तो वह सफल होता है और यही कहावत आज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में चरितार्थ हुई। स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आफताब एवं उनकी टीम ने चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर मुकेश कुमार के सफल मार्गदर्शन में इस जटिल एवं मुश्किल ऑपरेशन को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में किया। ऑपरेशन पूरी तरह से सफल रहा। खबर लिखे जाने तक जच्चा एवं बच्चा दोनों स्वस्थ हैं। डॉक्टर आफताब से बात करने पर उन्होंने बताया कि पिछले छह महीने से लगभग ऑपरेशन द्वारा प्रसव कराए जा रहे हैं और अभी तक किए हुए सभी ऑपरेशन पूरी तरह से सफल रहे हैं। भविष्य में यही कोशिश रहेगी कि यहाँ जच्चा और बच्चा संबंधी और भी ज़्यादा सुविधाएं देने की कोशिश करेंगे। चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर मुकेश ने बताया कि अब तक सत्रह सफल सीजर ऑपरेशन किया गया है।